नमस्कार, इस स्पेशल कार्यक्रम में आप सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं रूपम त्रिविक्रम। दर्शकों, जैसा कि आप जानते हैं कि विश्व में हमारा देश ऊर्जा की खपत के मामले में सबसे बड़ा तीसरा देश बनकर उभर कर सामने आया है। हमारी ऊर्जा आवश्यकताओं का लगभग एक तिहाई घरेलू तेल और गैस क्षेत्र द्वारा तथा लगभग पचासी प्रतिशत पेट्रोलियम उत्पादों के आयात के जरिए पूरा किया जाता है। इसलिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण है कि हम सभी ऊर्जा कुशल संस्कृति को अपनाएं, इसकी उपायों की तलाश करें, अपनी जीवन शैली से जुड़ी जो ज़रूरतें हैं उसके लिए ऊर्जा के हरित और अपेक्षाकृत अधिक स्वच्छ विकल्पों की ओर या उसके अनुरूप अपने आप को ढालने का प्रयास करें। दर्शकों, बात बिल्कुल सही भी है कि पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्रालय के अधीन पेट्रोलियम संरक्षण अनुसंधान संगठन अर्थव्यवस्था के विभिन्न क्षेत्रों में ऊर्जा की कुशलता को बढ़ावा देने की दिशा में लगातार काम कर रहा है। पीसीआरआई और तेल एवं गैस उपकरण साथ मिलकर हरित और स्वच्छ ऊर्जा अपनाएं, आज़ादी के अमृत महोत्सव को मनाएं, ऐसे थीम पर जन जागृति फैलाने के लिए काम कर रही है। दर्शकों, आप सभी अवगत है कि आज़ादी के अमृत महोत्सव को स्वतंत्रता संग्राम के पचहत्तरवें वर्षगांठ पर मनाए जाने की शुरुआत माननीय प्रधानमंत्री जी ने गत वर्ष किया था और इस दिशा में लगातार सकारात्मक पहल किए जा रहे हैं, विभिन्न कार्य किए जा रहे हैं। इसी के अंतर्गत आज़ादी के अमृत महोत्सव यानी कि हरित और स्वच्छ ऊर्जा अपनाएं, आज़ादी के अमृत महोत्सव को जन जागृति फैलाने की दिशा में सकारात्मक पहल है, एक बड़ी कोशिश है। इन्हीं सभी विषयों पर बातचीत करने के लिए और साथ ही साथ आपको बताते चले कि जन जागृति फैलाने के लिए जन जागृत अभियान के तहत संरक्षण क्षमता महोत्सव यानी Saksham वर्ष 2022 भी मनाई जा रही है, इसका आयोजन किया जा रहा है। ये कार्यक्रम क्या है, क्यों ऊर्जा की खपत कम की जाए, क्यों ऊर्जा संरक्षण की आवश्यकता महसूस की गई है, इन्हीं सभी विषयों पर बातचीत करने के लिए आज हमने अपने स्टूडियो में आमंत्रित किया है श्री विभास कुमार, आप कार्यकारी निदेशक एवं बिहार और झारखंड स्टेट हेड हैं इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन। बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे इस कार्यक्रम में।
नमस्कार। नमस्कार नमस्कार।
सर, सबसे पहला जो सवाल है, निश्चित ही तौर पर हम यही पूछेंगे कि पेट्रोलियम उत्पादों पर जो निर्भरता है उसे कम करने की दिशा में क्या कार्य किए जा रहे, इसकी वैकल्पिक सुविधाएं क्या है या उपाय क्या है?
नमस्कार, आपने बहुत ही अच्छा पहले लोगों को बताया ऊर्जा के संरक्षण के बारे में। तो सबसे पहले जो हम अभी Saksham महोत्सव मना रहे हैं, संरक्षण क्षमता महोत्सव, इसके बारे में जस्ट बता दें कि हर साल 1991 से पीसीआरए एक डिपार्टमेंट है, जो विभाग है, जो MOPNG ministry of petroleum and natural gas के अंदर, जिसके विभाग के तहत सारी हमारी तेल कंपनियां आती हैं, उसी के अंतर्गत एक विभाग है जो उन्नीस सौ इक्यानवे से हम लोग इसके तहत पहले हम सप्ताह मनाते थे, फिर पखवाड़ा मनाते थे और अभी हम पिछले कई वर्षों से पूरे महीने महीने मनाते हैं। हर साल हम जनवरी 16 से फरवरी 15 तक हम ये महीना महोत्सव मनाते हैं। इस साल चूँकि पैंडेमिक था तो हम लोगों ने इसे इस बार स्टार्ट किया है 11 अप्रैल से 30 अप्रैल तक का। उसी के तहत ये कार्यक्रम है। ये बड़ा ही महत्वपूर्ण विषय है कि जब आपने बताया कि हमारी आर्थिक प्रगति इतनी हो रही है कि हम देश, हमारा देश विश्व में तीसरी स्थान पर आ गया है ऊर्जा के खपत के मामले में, और ये हमारे एक द्योतक है आर्थिक प्रगति का। उस प्रगति में जब हम इतनी ऊर्जा की खपत कर रहे हैं तो हमें ये बहुत ही ज़रूरी है कि हम आत्मनिर्भर बनें। लेकिन शायद आपको जानकर ये जानकारी आपने दी है कि हम जितनी भी हमारी ऊर्जा की खपत है उसका मात्र 16 परसेंट सोलह परसेंट ही हम अपने देश में उत्पादन करते हैं, बाकी ऊर्जा को हम पेट्रोलियम पदार्थों का हम आयात करते हैं। जब हम आयात करते हैं तो हमारी बहुत सी विदेशी मुद्रा का खपत होता है। तो ये बहुत ही ज़रूरी है कि हम ऐसे ऐसे अभियान को चलाएं, लोगों की जागरूकता को चलाएं, जिससे लोगों में हमें पेट्रोलियम के खपत को इफ़िशिएंट वे में इफ़िशिएंट वे में इफ़िशिएंट कल्चर को हम आगे बढ़ाएं। तो उसी के कदम में ये प्रयास है। और जैसा कि आपका प्रश्न है कि हम क्या-क्या कर रहे हैं, तो इसकी शुरुआत जब हमने बहुत पहले की, लेकिन 2021 में जो कॉप 26 में हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी ने एक आह्वान किया पंचामृत के नाम से, जिसको नेक्टार एलिमेंट बोलते हैं। पांच नेक्टार एलिमेंट में उन्होंने जब आह्वान किया कि हम रिन्यूएबल्स एनर्जी की का उत्पादन बढ़ाएंगे, हम अपने फॉसिल फ्यूल को घटाएं, की खपत घटाएंगे और हम रिन्यूएबल्स का उत्पादन बढ़ाते रहेंगे, कार्बन फुटप्रिंट करेंगे।
हम सर, हम इसकी चर्चा करेंगे, लेकिन हम ये जानना चाहेंगे, इसकी चर्चा हम बाद में आपसे करेंगे कि प्रधानमंत्री जी ने पंचामृत योजना चलाई, उसकी क्या मापदंड है और क्यों चलाई गई है, कब पूरा किया जाएगा। लेकिन सरकार द्वारा जो ऊर्जा के खपत को नियंत्रित करने के लिए, उत्पादों को बढ़ाने के लिए जो कार्यक्रम चलाई जा रही है, वो क्या है?
हाँ, मैं वही बता रहा था, उसी पे आ रहा था, जस्ट दो मिनट के अंदर मैं आ रहा था कि अब जब हम पेट्रोलियम पदार्थ, हम अपने एनर्जी बास्केट को देखते हैं तो हमारा जो एनर्जी बास्केट है उसमें अभी भी हम कोल कोल पे करीब 40 परसेंट निर्भर हैं। उसके अलावा हम करीब करीब अगर आप देखेंगे तो 25 परसेंट छब्बीस परसेंट हम पेट्रोलियम पदार्थों पे निर्भर हैं। तो ये पेट्रोलियम पदार्थ जो हम आयात की हम बात कर रहे हैं, इसकी खपत को हम इफ़िशिएंट वे में, एनर्जी इफ़िशिएंट रूप रूप में करें और साथ साथ जब हम उसमें पर्यावरण की बात कर रहे हैं, जैसा इस बार का थीम है हरित ऊर्जा अपनाएँ, हरित और स्वच्छ ऊर्जा अपनाएँ, तो हमने अपने थीम में ग्रीन एंड क्लीन एनर्जी को कैसे बढ़ावा करें उसके लिए हम आह्वान इस साल दो पिछले साल से कर रहे हैं, इस साल हम खास कर कर रहे हैं। तो उसकी दिशा में अगर हम कुछ पहलुओं की बात करें जो आपका प्रश्न है, तो सबसे पहले हम लोगों ने इसके स्टार्ट किया पिछले दो साल पहले जब हम अपना डीजल और पेट्रोल का जो मापदंड था तो उसका हमने क्वालिटी में इम्प्रूवमेंट किया, उसकी सल्फर कंटेंट में इम्प्रूवमेंट किया। हम हम यूरो सिक्स का यूरो फोर से सीधा यूरो सिक्स में जंप किए। ये यूरो फोर से यूरो सिक्स जो जंप किए उसमें हमने अपने पूरी रिफाइनरीज में बहुत सारे बदलाव किए, बहुत इन्वेस्टमेंट किए, जो करीब साठ हज़ार करोड़ से ज़्यादा भी है हमारी रिफाइनरी में। और उसका परिणाम परिणाम ये हुआ कि हम जो अब यूरो सिक्स या B S six Bharat standard six use use करते हैं, तो उसमें हमारे कार्बन का नित्सर्जन, नॉक्स एलिमेंट का इमिशंस बहुत कंट्रोल हो गया है। वो सबसे पहला हमने काम किया। उसी की दिशा में अगर और बात करें तो हम अगर इथेनॉल ब्लेंडेड पेट्रोल को अब यूज करते हैं तो अभी तक पिछले कुछ वर्षों से हम 10 परसेंट का लक्ष्य लेके चल रहे हैं कि हम अपने पेट्रोल में इथेनॉल इथेनॉल को हम मिक्स जब करते हैं तो हमारा 10 परसेंट पेट्रोल का आयात करना या हमारा उससे रिलेटेड क्रूड का आयात करना कम हो जा रहा है, तो 10 परसेंट हम अपने
मतलब कहीं ना कहीं दूसरे स्थानों पर और दूसरे प्रयासों पर भी सरकार भी काम कर रही है और आप लोग भी काफी काम कर रहे हैं।
अब 20 परसेंट हम उसको करने जा रहे हैं। तो हम 20 परसेंट पेट्रोल की खपत में जो हमारी विदेशी मुद्रा कम हो रही है उसको करेंगे।
हम्म।
उससे ज़्यादा और और बताते हुए हमको हर्ष हो रहा है कि जो हम डीजल जो हमारा ट्रांसपोर्ट फ्यूल है उसमें बहुत ज़्यादा उत्सर्जन होता है, तो हम अब उसमें गैस की, हाँ गैस की मैं बता दूं तो अब हम सीएनजी का बहुत बढ़ावा कर रहे हैं।
मैं इस पर भी मैं इस पर भी आने वाली थी। सीएनजी की आपने बात की, हम इस पर आते हैं, लेकिन जैसा कि हम लोग जानते हैं ट्रांसपोर्टेशन की आपने बात की, तो कहीं ना कहीं ट्रांसपोर्टेशन में भी एनर्जी बहुत ज़्यादा खर्च होता है, पेट्रोलियम का बहुत यूज़ होता है।
जी जी।
लेकिन अब एक ये भी सवाल है कि एनर्जी यानी कि इलेक्ट्रिसिटी वाहनों पर भी लगातार सरकार का विशेष ध्यान है और आम आवाम को लगातार जागरूक कर रही है, लेकिन कहीं ना कहीं अगर हम आधारभूत संरचना की बात करते हैं तो बिजली चालित वाहन लोगों की पहली पसंद नहीं बन पा रही है। तो आप लोग इसके लिए क्या काम कर रहे हैं ताकि ईंधन की बचत हो, पेट्रोलियम बचे और बिजली चालित जो वाहन है वो बाजार में मैक्सिमम रन करे और बिजली की खपत बढ़े और पेट्रोलियम की बचत हो?
चलिए मैं आपके बात को थोड़ा सा विस्तार में बताने की कोशिश करता हूँ।
सबसे ज़्यादा हमारा पेट्रोलियम पदार्थ का खपत ट्रांसपोर्ट में होता है, खासकर डीजल का। तो वो टारगेट करते हुए हमें अगर उससे कार्बन इमिशन ज़्यादा हो जाता होता है तो पर्यावरण को ध्यान में रखते हुए हम विकासशील देश हैं, हम गैस का अपना खपत एनर्जी बास्केट बोलते हैं। तो हमारा एनर्जी बास्केट जो हम यूज करते हैं पेट्रोलियम पदार्थ का, तो उसमें छः परसेंट सिर्फ मात्रा है हमारी गैस की। अगर बहुत विकसित देशों की बात करें तो वहाँ 35 परसेंट तक गैस की खपत है। खासकर अगर हम इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करें तो अलग-अलग हम राज्यों की बात करें तो उसमें गुजरात बहुत आगे है, लेकिन एक राज्य को आगे रहने से हमारा पूरा पर्यावरण का उपाय नहीं होता है, पर्यावरण संरक्षण का।
पर्यावरण संरक्षित नहीं होगा।
तो हम सीएनजी का गैस का यूज पे बहुत काम कर रहे हैं। देखिए, जब उन्होंने पंचामृत का आह्वान किया माननीय प्रधानमंत्री ने, तो पूरे इकोसिस्टम में लगातार कई क्षेत्रों में बात काम करना होगा। तो उसी क्षेत्र में सीएनजी को अभी लक्ष्य लेकर चल रहे हैं कि अगले तीन चार वर्ष में पंद्रह परसेंट का खपत हो। तो ये पंद्रह परसेंट का खपत करने के लिए हमें गैस का इंफ्रास्ट्रक्चर पे हमने बहुत काम किया है। हम जहां जिस राज्य में हैं उस राज्य में गैस की ट्रंक लाइन हमारी ऊर्जा गंगा नाम से आ चुकी है। तो जब ऊर्जा गंगा उत्तर प्रदेश से होते हुए हमारे बिहार में आ गई और झारखंड में आ गई, झारखंड से हम अभी बिहार से हम अभी नॉर्थ ईस्ट में ले जा रहे हैं। तो इस ऊर्जा गंगा गैस ट्रंक पाइपलाइन से कनेक्टेड जितने भी इंडस्ट्रीज हैं उसको भी हम गैस में हम सप्लाई कर रहे हैं। साथ साथ में आपको ये बड़ा हर्ष होगा, आपका ये प्रश्न है कि हम जो पेट्रोल पंप पे डीजल और पेट्रोल भराते हैं, अब उस पर बहुत तेज़ी से काम चल रहा है, जिससे कि आपके वाहन, भले ही वो बसेज हों या व्हीकल्स फोर व्हीलर आपके हों, वो सब में हम सीएनजी की व्यवस्था कर रहे हैं। तो हम पटना शहर में भी आप देखेंगे सीएनजी की बहुत बसें चल रही हैं और हम बहुत सारे पेट्रोल पंप पे सी सीएनजी की उपलब्धता कराते जा रहे हैं, जिससे कि हमारा डीजल का खपत से कम हो, उत्सर्जन कार्बन डाइऑक्साइड का कम हो और सीएनजी का व्हीकल का बढ़ावा हो। उसके साथ साथ जब हम बात कर रहे हैं आपके प्रश्नों पर आते हुए कि इलेक्ट्रिक व्हीकल पे, तो इलेक्ट्रिक व्हीकल पे भी बहुत सारा काम हो रहा है। तो लेकिन जब काम होता है तो धीरे धीरे उसमें इवॉल्व होता है, कोई भी टेक्नोलॉजी है तो अभी भी इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में कुछ टेक्नोलॉजी में बदलाव आ रहा है। अभी हाल में सुना होगा कि कुछ बसों, कुछ टू व्हीलर्स में कुछ घटनाएं घट गई, तो इम्प्रूवमेंट हो रहा है। साथ साथ में आ रही हैं व्हीकल्स, तो ऑटोमोबाइल सेक्टर वाले लोग भी अपने व्हीकल्स का उत्पादन में और इकोनॉमिकल करने में, सबसे बड़ा बात है इकोनॉमिकल करने में, अगर डीजल का और पेट्रोल की गाड़ी हमें 10 लाख में मिल रही है और इलेक्ट्रिक की गाड़ी मध्यम वर्ग जो सबसे ज़्यादा कंज्यूम करता है 20 लाख में मिल रही है, तो टेक्नोलॉजी जैसे जैसे इंप्रूव करता है, कॉस्ट घटता है, डिमांड बढ़ता है, तो उस पर भी काम चल रहा है। और जल्द ही आप देखेंगे कि बहुत सारे इलेक्ट्रिक व्हीकल्स भी आ रहे हैं और आ जाएंगे।
हम्म हम्म।
लेकिन ये एक साथ दो तीन कामें चल रही हैं कि आप सीएनजी पे भी हम कर रहे हैं, काम कर रहे हैं, इलेक्ट्रिक व्हीकल पे काम कर रहे हैं।
बिल्कुल, और कार्बन डाइऑक्साइड का जो उत्सर्जन हो रहा है वो भी काफ़ी कम होगा।
और हाँ, अगर लॉन्ग टर्म में आप बात करें तो ये भी अगर आपको जानकर खुशी होगी कि हाइड्रोजन सेल फ्यूल वो फ्यूचर, हाँ मैं आपको बता दूँ जी जी।
मैं पूछने वाली थी मैं पूछने वाली थी आपके प्रश्न के बाद ही कि जो आपने कहा कि हाइड्रोजन की आपने बात की कि हाइड्रोजन जो है वो फ्यूल, हाइड्रोजन फ्यूल भविष्य बहुत अच्छा दिख रहा है, तो हमारी जो सरकार है वो इस पर क्या काम कर रही है?
देखिए, हाइड्रोजन हम वही बता रहे हैं कि एक साथ तो हम सीधा जंप नहीं कर सकते, कोई भी टेक्नोलॉजी इन्वॉल्व हो रहा है तो हम डीजल वगैरह से गैस पे जा रहे हैं, गैस से इलेक्ट्रिक व्हीकल पे जा रहे हैं, बट लोग बात कर रहे हैं जो हमारी रिसर्च हो रही है वर्ल्ड में, अगर जापान इसमें देखे तो हाइड्रोजन सेल फ्यूल पे बहुत अच्छा काम कर रहा है। लेकिन आपको ये भी जानकर खुशी होगी कि अभी हाल में ही हमारे माननीय मंत्री महोदय पार्लियामेंट हाउस में पहुंचे एक हाइब्रिड हाइड्रोजन फ्यूल के व्हीकल में, हमारी ही देश में बनी एक व्हीकल में, तो हाइड्रोजन सेल पे बहुत काम कर रहा है। हम पायलट प्रोजेक्ट कर रहे हैं दिल्ली में, जहां पे बसेज हम चला रहे हैं, इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन बसेज चला रही है हाइड्रोजन फ्यूल सेल पे। हम इसी दिशा में बहुत सारे ज्वाइंट वेंचर बना रहे हैं, इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन, एल और एक और प्राइवेट कंपनी के साथ साथ मिलकर हमने एक ज्वाइंट वेंचर बनाया है, जिसका भी एक लक्ष्य है कि हम अपने आर एन डी सेंटर जो हमारा फरीदाबाद में है वहाँ पे हम टू व्हीलर्स भी बहुत सारे बनाकर प्रयोग कर रहे हैं। तो वो रिसर्च चल रहा है और हाइड्रोजन सेल फ्यूल पे पाइपलाइन में है और उस पर बहुत काम हो रहा है।
मतलब पाइपलाइन में है, बिल्कुल, आपने इसके पहले पंचामृत की बात की थी, तो एक बार हम हमारे दर्शकों को पंचामृत जो माननीय प्रधानमंत्री जी की दूरगामी सोच है उसके विषय में आपको अवगत कराते चले कि भारत की गैर जीवाश्म ऊर्जा क्षमता वर्ष 2030 तक 500 गीगावाट तक पहुंच जाएगी। भारत 2030 तक अक्षय ऊर्जा के साथ अपनी ऊर्जा आवश्यकताओं का 50 प्रतिशत पूरा कर लेगा। भारत वर्ष 2030 तक अपने अनुमानित कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन में एक अरब टन की कमी लाएगी। भारत अपनी अर्थव्यवस्था की कार्बन तीव्रता को वर्ष 2030 तक 45 प्रतिशत तक कम कर देगा। और सबसे बड़ी बात कि भारत वर्ष 2070 तक नेट जीरो यानी नेट जीरो हासिल कर लेगा। तो चलिए हम अपने प्रश्न पर चलते हैं वापस कि आपने हाइड्रोजन की बात की, ये डेफिनेटली पाइपलाइन में है और सरकार लगातार इस पर काम भी कर रही है। ऊर्जा की खपत दूसरे जो हमारा पेट्रोलियम है, कहा जाता है कि जो प्राकृतिक संसाधन है, बढ़ती आबादी, बढ़ती जनसंख्या, अत्यधिक उपयोग की वजह से, सदुपयोग दुरुपयोग सबकी वजह से कहीं ना कहीं कमी होती है। तो क्या इसके अलावा भी कोई प्रयास किए जा रहे हैं, खोज की जा रही है कि हम हमारा सबसे अधिक ऊर्जा अगर खर्च होता है तो वाहन पर होता है, कोई और माध्यम?
बहुत अच्छा प्रश्न है। मैं एक छोटा सा, चूंकि आपने पंचामृत की बात की, उस पर भी थोड़ी सी चर्चा आपकी कर दूं कि आपको ये जानकर बहुत खुशी होगी और दर्शकों को कि ये जो रिन्यूएबल एनर्जी जो हम 2030 तक 50 परसेंट करने की बात कर रहे हैं और उसमें बहुत ही काम हो चुका है और 500 जो गीगावाट का है लक्ष्य, हमें लगता है कि समय से पहले पूरा कर लिया जाएगा। 2022 में जब हम बात कर रहे हैं तो उसका 50 परसेंट से ज़्यादा हम नॉन रिन्यूएबल रिन्यूएबल एनर्जी पे हम जा चुके हैं।
जी।
तो इस क्षेत्र में बहुत बहुत काम हो रहा है और कई लोग कई प्रयास कर रहे हैं। अगर मैं इलेक्ट्रिक व्हीकल की बात करूं तो इलेक्ट्रिक व्हीकल में जो बैटरी की बात चल रही है कि बैटरी चालित व्हीकल्स की बात चल रही है, तो बैटरी की बहुत सारी कंपनियां बहुत सारे रिसर्च कर रहे हैं। इसी क्षेत्र में इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन एक अलग तरीके से लेड एसिड बैटरी के अलावा हम अल्युमिनियम फॉइल बैटरी को बना रहे हैं, उस पर काम कर रहे हैं। और उसी क्षेत्र में एक इजरायली कंपनी के साथ फिनर्जी हमारा नाम है, हमने एक जॉइंट वेंचर किया है और उसका भी बहुत ही सक्सेसफुल पायलट चल रहा है। तो बहुत बहुत काम चल रहे हैं, हर दिशा में रिन्यूएबल्स पे बहुत काम चल रहे हैं।
अब मेरा एक महत्वपूर्ण सवाल है कि इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन जो है लगातार काम कर रहा है सरकार के साथ मिलकर, महारत्न कंपनियों में भी आप शामिल हैं, तो हमारे जो आम आवाम है, आवाम है, जन जागृति के लिए आप लोग क्या काम कर रहे हैं?
चलिए, बहुत अच्छा है। ये जो जन जागृति, जन चेतना की जो बात है, चूँकि हाँ अवेयरनेस की बात है, इसके लिए हम बता दें कि ये जो अभी हम पूरा महीना मनाते हैं Saksham का, हर साल मनाते हैं, तो हम संरक्षण क्षमता महोत्सव, तो ये एक जन चेतना महोत्सव है कि जब हमारे पास जो भी पेट्रोलियम है उसको हम कंजर्व करने के अलावा इफिशिएंट वे में, हम कंजर्व करके हम रोक तो नहीं सकते आर्थिक प्रगति को, तो हम उसको बड़ा इंटेलिजेंट वे में, एनर्जी इफिशिएंट वे में कैसे आगे बढ़े, इसके लिए हम सारी जनता को, देश की जनता को हम जन चेतना देते हैं पूरे महीने।
अवेयरनेस, Saksham का पूरा नाम क्या है? हम्म हम्म।
एक्चुअली तो आप देखिए तो पूरे साल हम काम करते हैं। पीसीआरए जो पेट्रोलियम कंजर्वेशन हमारा है वो पूरे साल काम करता है, बट इस महीने में एक विशेष अभियान चलाया जाता है। तो इस अभियान के तहत हम समाज के हर वर्ग के पास कुछ ना कुछ कार्यक्रम करते हैं। हमारा सबसे बड़ा टारगेट होता है कि हम अपने स्कूल के ऑडियंस, बच्चों पे संदेश दें कि देश में ऊर्जा का संरक्षण कितना ही महत्वपूर्ण है।
बच्चों को।
अब हमने जब उसमें टैगलाइन और भी लगा दिया और ज़रूरत जिसकी थी कि हरित ऊर्जा और स्वच्छ ऊर्जा, तो उसकी भी हम जनचेतना करने के लिए जब हम यहाँ बात कर रहे हैं आपसे, तो इसी समय पूरे देश में जो ये महीना मनाया जा रहा है तो उसमें देश भर में अलग अलग स्कूलों में अलग अलग अभियान चल रहा है।
स्वच्छ ऊर्जा।
पेंटिंग कंपटीशन जो इस थीम पे है कि वाइल्ड कंजर्वेशन पे, डिबेट कंपटीशन, बच्चों में जागरूकता, अगर महिलाओं की बात करें क्विज कंपटीशन, बहुत बड़ा एक क्विज कंपटीशन चल रहा है। घर की गृहिणियों की बात करें तो हम वो जो गैस बनाते हैं, चूल्हा पे अपना जो घरेलू गैस का उपयोग करती हैं, तो उसका कैसे हम इफ़िशिएंट वे में उपयोग करें, तो हमारे जितने भी पंप डिलीवरी बॉयज़ हैं जो सिलेंडर देते हैं, वो लोग इस महीने में जाकर खासकर और हमारे ऑफिसर जाकर उन लोगों को बताते हैं कि एनर्जी इफ़िशिएंट वे में कैसे खाना पकाया जाता है, नॉब को कब बंद कर देना चाहिए, खाना को पकाने के पहले थोड़ा पानी में कैसे रखना चाहिए, सोक करना चाहिए। उसके अलावा अगर हम उससे और आगे बढ़ते हैं तो हम व्हीकल्स पे जितने भी ट्रांसपोर्ट कंपनी के जो ड्राइवर्स हैं उन सबों को हम इफ़िशिएंट वे में ड्राइविंग के लिए कंपटीशन करते हैं, जागरूकता करते हैं। अगर और आगे बढ़ें तो हम बड़े बड़े कारखानों में उनके जो मशीन्स हैं वहाँ पे क्या रख रखाव में इम्प्रूवमेंट किया जाए। हम अगर गांव में बात करें डीजल पंप सेट का जो किसान भाई यूज करते हैं तो उनको क्या रख रखाव करना चाहिए, तो पूरा अभियान चल रहा है। अगर मैं बिहार प्रदेश का ही बात करूं तो हमें करीब दस हज़ार एक्टिविटीज़ करने हैं और सब बड़े आईओसी, बीपीसी, एचपीसी, चूंकि मैं स्टेट लेवल कोऑर्डिनेटर हूं सारी कंपनियों को गेल, तो ये अभियान एक बहुत बड़ा जन अभियान है। उसी के तहत हम अभी साइक्लोथॉन करने जा रहे हैं, वॉकाथॉन करने जा रहे हैं, कार रैली करने जा रहे हैं। तो ये सारे अभियान बहुत तरह के चलाए जा रहे हैं।
एक जो अब एक और महत्वपूर्ण प्रश्न है, बिल्कुल अभियान तो आप लगातार चला भी रहे हैं और हम लोग सब अवेयर भी हो रहे हैं और अपनी व्हीकल्स को पूल भी कर रहे हैं कई लोगों के साथ। ये भी एक महत्वपूर्ण हो सकता है ऊर्जा खपत को बचत करने में, क्योंकि अक्सर एक घर में चार पांच गाड़ियां होती हैं, दो चार लोग होते हैं, एक ही जगह जा रहे होते हैं और यूज़ चार पांच लोग एक ही जगह जाने के लिए चार पांच गाड़ियों का यूज़ करते हैं। तो एक संदेश भी है कि आप लोग कोशिश करें कि एक गाड़ी का यूज़ करें या व्हीकल में जो आपका ऊर्जा है वो बेवजह, मतलब बोलते हैं ना कि उसका इस्तेमाल गलत ना हो, इस ये जिम्मेदारी आपकी है। तो चलिए, एक जो महत्वपूर्ण बात है कि हमारे देश का लक्ष्य पाँच ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था के महत्वाकांक्षी लक्ष्य को हासिल करने की दिशा में काम कर रहा है, जिसकी वजह से ऊर्जा आवश्यकताओं और ईंधन खपत की तेजी भी काफी बढ़ गई है। ऐसे में वैकल्पिक स्रोत और क्या हो सकते हैं?
आ, बहुत सारे काम चल रहे हैं वैकल्पिक सोर्सों का। मैं थोड़ा सा और बता दूं कि जो आप पुलिंग की बात की है, तो मैं यहाँ पे एक और आह्वान करना चाहूँगा कि यूरोप के देश में अगर आप भ्रमण करेंगे तो साइकिल एक ऐसा माध्यम है कि हर वर्ग के लोग, हर वर्ग के लोग अगर उनका डिस्टेंस ट्रैवल करना पर डे करीब करीब 10 किलोमीटर तक है तो वो 10 किलोमीटर अपने कार का पुल करना तो छोड़िए, वो कार का नहीं, वो साइकिल जाते हैं। साइकिल आजकल बहुत एफिशिएंट साइकिल है, उन साइकिलों से 10 किलोमीटर तक जाते हैं और 10 किलोमीटर आते हैं। तो ना तो सिर्फ देश की अर्थव्यवस्था अच्छी रहती है, उनकी अपना भी स्वास्थ्य अच्छा रहता है, उनकी अपनी भी अर्थव्यवस्था रहती है अच्छी।
उनका स्वास्थ्य भी।
मेरा भी बच्चा जो बाहर है, मैं उससे पूछ रहा हूँ, अभी गया तो बोलता है मैं छः किलोमीटर सुबह साइकिल से जाता हूँ और साइकिल से आता हूँ। और जब भी हम बाहर जाते हैं तो ये देखकर बहुत अच्छा लगता है कि साइकिल का यूज हो। तो ये मैं एक छोटा सा आपका समय लेते हुए आह्वान किया। वैकल्पिक ऊर्जा में बहुत सारे चीज़ों पे काम चल रही है। जो बायोफ्यूल है, बायोफ्यूल एक ऐसा सोर्स है जो हम डीजल में जो यूज्ड सपोज करिए कि गैस हम अपने होटलों में, बहुत सारे बड़े बड़े फैक्ट्रीज में जहाँ पे नमकीन बनते हैं बहुत सारे, तो यूज्ड कुकिंग ऑयल यूज होता है। तो हम यूज्ड कुकिंग ऑयल से बायोडीजल बनाने का काम कर रहे हैं।
ग्रेट, आप यूज कुकिंग,
अलगाई पे काम चल रहा है कि अलगाई से भी ये ऊर्जा निकलती है।
ये आपने, ये जो अभी आपने संदेश दिया कि यूज कुकिंग ऑयल, ये जरूर हम दर्शकों को बताऊंगी।
और और मैं सबसे बड़ा सबसे बड़ा चीज़ को लास्ट में बोलने के लिए रखा हूँ कि जो हम सीएनजी की बात कर रहे थे उस समय चर्चा नहीं किए, अभी हम कर रहे हैं कि एक सीबीजी है, कंप्रेस्ड बायोगैस। ये एक बहुत बड़ा अभियान चला है जिसके तहत हम लोगों को, इंटरप्रेन्योर्स को सपोर्ट कर रहे हैं कि वो कंप्रेस्ड बायोगैस का प्लांट लगाएं। और ये कंप्रेस्ड बायोगैस क्या है कि जितने भी जो बायोडिग्रेडेबल एलिमेंट्स हैं, जैसे वेजिटेबल्स हैं, ग्रास हैं, ह्यूमन सॉलिड वेस्ट हैं, बहुत सारे वेस्ट हैं, इवन चिकन ड्रॉप्स हैं, बहुत सारे चीज़ों पे ये रिसर्च करके उनको कन्वर्ट किया जाता है मीथेन, 95% मीथेन प्लस प्यूरिटी का।
क्या है कंप्रेस बायोगैस?
तो ये जो ये प्यूरिटी है ये कुछ नहीं है, बिल्कुल वो सीएनजी के के बराबर हो जाता है। और उसको हम अभी, हमारा अभियान है दस हज़ार आउटलेट्स देश भर में लगाने का, उस पर बहुत काम हो चुका है। पाँच हज़ार से ज़्यादा हम यूआई दे चुके हैं और करीब करीब हम हज़ार से ज़्यादा आउटलेट लगा चुके हैं। और वो जो लोग लगाते हैं सीएनजी, वो एक सतत स्कीम है, उस स्कीम के तहत सारी कंपनियां उस पर काम कर रही हैं और उनका जो भी उत्पादन होता है अगले दस वर्षों तक उनका एक फिक्स प्राइस भी हम बता देते हैं और उनका परचेज हम इंश्योर कर रहे हैं। तो प्लांट सिर्फ लगाना है उन्हें, लगाने में भी हम टेक्निकल सपोर्ट करते हैं, बैंक से फाइनेंस करने में भी सपोर्ट करते हैं, और जो उत्पादन होता है सीबीजी का उसको ऑयल कंपनियां खरीद लेती हैं और अपने सीएनजी सिस्टम में यूज करती हैं पेट्रोल पंपों पर, और ज़्यादा होगा तो गैस नेटवर्क में। तो ये बहुत बड़ा काम है।
तो श्री विभास कुमार जी, आप हमारे दर्शकों को क्या संदेश देना चाहेंगे?
मैं आज सब लोगों को ये संदेश देना चाहता हूँ कि देश में आर्थिक प्रगति जो हमें लगता है कि अगले 10 साल में हमारा ऊर्जा का खपत और डबल हो जाएगा, पेट्रोलियम पदार्थों का खपत डबल हो जाएगा, और चूँकि हमारी पेट्रोलियम की ऊर्जा का खपत हमारे देश के आयात पर निर्भर करता है, तो अपना जो भी अपना एनर्जी का आपका यूज हो उसको इफ़िशिएंट वे में करें। जब भी आप चाहें, जब भी आप कोशिश करें कि जो भी आप एनर्जी कंज्यूम कर रहे हैं उसमें आपका कोई भी अगर वेस्टेज हो रहा है उस पर ध्यान दें। एक माइनर ड्रॉप्स भी एक फैक्ट्री में कहीं पे हो रहा है उस पर ध्यान दें। घर में अगर बिजली का बहुत बहुत ज़रूरत ना हो तो हम एनर्जी इफ़िशिएंट घरों पे जाएं, ग्रीन बिल्डिंग्स को बनाएं, सोलर एनर्जी को अपनाएं, और वो बहुत सारे काम हम हमेशा ध्यान में रखें, जागरूक होकर करें और आगे वाले पीढ़ियों को हम संदेश दें कि वो भी ये वेस्टेज पर ना की तरफ ना दें, उनको रोकने का प्रयास करें और आगे बढ़ते जाएं। धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद श्री विभाष कुमार जी कि आप हमारे कार्यक्रम में आकर हमारे जो दर्शक हैं उनको बहुत अच्छी जानकारी दी है। निश्चित ही तौर पर ये हमारी राष्ट्रीय जिम्मेदारी बनती है कि ऊर्जा की जो मैक्सिमम खपत है उस पर हम कैसे रोक लगाएं, कमांड करें और कम करें। ये ना सिर्फ हमारी खुद की, आपकी, बल्कि पूरे समाज की, पूरी राष्ट्र की जिम्मेदारी है। निश्चित ही तौर पर हम अगर आज अपने राष्ट्रीय जो हमारा फ़र्ज है उसका निर्वहन करते हैं तो आने वाली पीढ़ी को हम एक सुखद भविष्य दे सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।